सुनिल कुमार पंडे, टीचर एजुकीटर हूँ मैं, असिस्टेंट प्रोफेसर और मैंने एक कविता लिखी है, वैसे तो मैंने कविताएं बहुत सारी लिखी है, लेकिन ये कविता जो है, उसे मैं कविता न कहके एक एक एहसास, एक अनुभव कहना पसंद करूँगा, और ये कविता मैं समर्पित करना चाहता हूँ, हिमाले के जवानों को, तो ये पोयम देखिए, इसको एक बार बोलके पढ़िएगा, मैं पढ़ रहा हूँ, खून से सीची धर्ती को मैलाना होने दूँगा, श्वेद सच्चे मन को कालाना बनने दूँगा, हरे हमारे खेतों को सुखाना पढ़ने दूँगा, कदम कदम उत्थान को पल भरना रुकने दूँगा, परवत्सा अडिग हिमाले में चटान बरस जाओंगा, गर्दन तोड़ दुश्मन की सीमा की लाज बचाओंगा, सौगंद मुझे माटी की मा, तेरी मिट्टी में मिल जाओंगा, उनर जनमले गोदी में तेरी, फिर फिर वापस आ जाओंगा, खून से सीची धर्ती को मैलाना होने दूँगा, श्वेत सच्चे मन को कालाना बननने दूँगा, हरे हमारे खेतों को सुखाना पढ़ने दूँगा, कदम कदम उथान को पल भरना रुकने दूँगा, पर्वत साडग हिमाले में चट्टान बरस जाओंगा, गरदन तोड दुश्मन की सीमा की लाज बचाओंगा, सोगंद मुझे माटी की मा तेरी मिटी में मिल जाओंगा, पुनर जनमले गोदी में तेरी फिर फिर वापस आ जाओंगा, खुन से सीची धर्ती को मैला ना होने दूँगा, खुन से सीची धर्ती को मैला ना होने दूँगा,